well so good morning good afternoon good evening to all of you कैसे दोस्तों आप सभी लोग आए होप आप बहुत अच्छे होगे तो चलिए हमारा GST चप्टर वाई चार्ट रिविजिन मिशन सम्भा में आपका स्वागत है तो दोस्तों अभी हम स्टार्ट करेंगे रिविजिन आज टॉपिक होगा टाक्स इन्वाइस और टाक्स इन्वाइस इस चप्टर में जहां तक दिखा जाए तो सारी प्रोविजिन समच्छे से रिवाइस करेंगे यह कह दू कि यह चप्टर में इस बार अमिंडमेंट्मेंट्स जो एक में अमिंडमेंट्मेंट्स बस यह है कि जो आपका इन्वाइस का लिमीट है वो अब 5 करोर कर दिया है and since 2017-18 अगर किसी भी preceding financial year में आपने अगर यहाँ पर aggregate turn of 5 करोर क्रॉस कर दिया होगा तो आपको current year में invoice जो है कमपसरी होताएगा तो पहले जो था लिए तो हम यहाँ tax revision tax invoice revision start करेंगे पहले तो यह बता दू कि जो student first time ही अगर mission संभव का tax invoice का revision देख रहे होगे तो yes मैं उन सभी को कहोगा कि mission संभव की playlist as well as questionnaire की playlist और आपके amendment की playlist आपको description में मिल जाएगी और मेरा first video ज़रो देखीगा जिसमें मैंने आपको बताए कि mission संभव इस revision series के लिए आपको किस तरह से subscribe करना है और chart notes and other material आपके login में आपको यह chart notes और other material provide कर दिया जाएगा जो updated charts आपको उसमें दिये जाएगे तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हाँ यहाँ tax invoice के revision में जो यहाँ मेरी existing recording है तो existing recording में आपको जो है okay यहाँ हम revision continue करेंगे जिसमें major दो ही change है कि यहाँ e invoice की जो limit है 5 crore कर दिया और hsn code hsn code जो है sorry dynamic qr code का जो chart रहेगा उसमें आपको 5 crore करना है बाकी पूरा revision सेम रहेगा तो चलिए दोस्तों start करते हमारा chapter by chart revision on tax invoice are you ready yes or no चलिए यहाँ पर द्यान से सुनना हर बात carefully सुनना और मैं आपको इतना guarantee देता हो कि taxi noise में अगर आपको notes पढ़ने में दिक्कत जाती होगी lengthy लगती होगी तो बस यह chart अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके साब से अच्छे से वही rhythm में वही sequence में वही chronological order में आप यह chart पढ़ लेना साथ साथ में इसका questionnaire खतम कर देना ओके तो बस बस और क्या है ओके नव आजाते हैं यहां पर invoice तो invoice कैसे देना चाहिए तो invoice normal case और supply of goods के case में और supply of service के case में वैसे invoice की provision हमने time of supply यह topic में भी देखी थी okay पर दोनों के लिए invoice तो देखो goods में अब मैं पहले तो में यहां यह कर देता हूँ कि invoice की चार situations government ने दी है government कहती है कि हमने business को analyze किया है और business को analyze करने के बाद हमें पता चला कि business के nature के इसाब से total 4 situations है और 4 situations में आपने किस तरह से invoice देना चाहिए पहली situation है normal case normally इंडिया के सारे supplier of services ने invoice कैसे देना चाहिए लेकिन continuous supply of goods होगा या continuous supply of services होगा और अगर आपका service in between ही बंद हो गया होगा तो वो case में आओके यहाँ पे अलग होगा तो चलिए सबसे पहले invoice के case में आपके दिमाग में चार situations हा जानी चाहिए normal, continuous और यहाँ पे sale on uproll or return basis और cessation of supply of services चलिए normal case में देख लेते हैं normal case में government क्या कहती है अगर कोई supplier of goods है क्योंकि यह आपको classification करना बहुत जरूरी होता है कि वो goods है यह service है और इसके लिए आपको schedule 2 और section 8 composite और mix supply है यहाँ हम जरूरी देखेंगे तो अब यहाँ जो है normal case में वो क्या कहते है normal case में यहाँ पे यह कहते है कि issue of invoice on or before okay देखेंगा अगर normal case और goods है goods में दो टाइप के supply होते है एक goods में moment है और एक goods में moment नहीं है goods में moment मतलब क्या मतलब क्या कि मैं आपको goods deliver कर रहा हूँ either supplier move कर रहा है या recipient लेके जा रहा है अगर goods के moment goods में moment है तो on or before okay on or before the time of removal okay on or before at the time of removal for supply एक word add कर देना for supply okay मतलब आपने tax invoice कब देना चाहिए तो जब आप remove कर रहे हो for supply धान रखना जब आप remove कर रहे हो for supply तब तक invoice देना चाहिए उसके पहले भी दे सकते हो पर for supply मतलब क्या मतलब अगर आप stock transfer stock transfer कर रहे हो समय लो आपकी branch को बेज रहो आपकी branch same state में है और stock transfer कर रहे हो आपको यह पता होगा कि अगर आपकी branch same state में है और single registration में है तो वो case में tax invoice देने की जरुवत नहीं है वहाँ stock transfer चाहला and rule 55 चाहला न बनता है तो वो क्या कह रहे है कि अगर आप remove कर रहे हो removal for supply होगा supply मतलब sale transfer barter action lease rental disposal होगा यह वर्ट मत भूलना remove for supply होगा उस वक्त आपको tax invoice देना पड़ेगा या उसके पहले भी आप दे सकते हो उसके बाद में in other case okay अब in other case मतलब की goods में moment नहीं है okay दहां से सुनिएगा goods के moment नहीं है मतलब as such बेचा जा रहा है मैंने class में benches का example दिया था कि भई मैंने hall जो है hall में benches पड़े थे और बाकी सब equipment थे तो कोई दूसरा classes वाला आया मैंने as such उसको दे दिया या कोई भी machine है जो movable है पर fix है एक जगा और as such दूसरे को बेज दिया तो as such जिसमें moment नहीं है पर वो goods है movable है पर हमने as such बेज दिया तो वो case में जब आप delivery देविए या made available करवाओगे उस वक्त आपको यहां पे supply यह tax invoice देना पड़ेगा उसके बाद में government ने एक छोटी सी amendment की और government ने एक power अपने पास रखी लास्ट टाइम ही amendment हुई थी और यह amendment क्या government कुछ category specify कर सकती है in respect of supplies of goods or service specify category of services और supplies in respect of which tax invoice shall be issued within such time and in such manner as prescribed मतलब government ने यह जो है कि government यह कहते है कि government कुछ services या supply notify कर सकते है जिसमें invoice कब देना चाहिए यह government बताएगी subject to such condition and condition mentioned therein specify the category in respect of any other document deemed to be tax invoice and tax invoice may not be issued हाँ तो government ने तीन पावर अभी तक इसका notification नहीं आया है लेकिन government ने तीन पावर अपने पास रखी yes कि नॉर्मली तो supply जो है वो goods का यहाँ पर जब movement होगी और नहीं होगी लेकिन government ने यह तीन पावर अपने पास क्या रखी कि अगर कोई ऐसा नया ही supply है अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और यह जो अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और हमें समझ में आया कि move जब goods move होगा तब invoice देना possible नहीं है तो उसका time हम अलग तरीके से बता सकते है by notification लेकिन अभी उसका notification नहीं है या फिर okay invoice के जगा दूसरा कोई document अगर बना सकते हो तो हम दूसरा document specify करेगे जैसे in case of movie, movie की case में अगर cinematographic film होगी तो ticket ही आपका invoice बोला जाएगा तो ऐस तरह से कोई other document होगे तो other document को हम invoice कह देंगे और या फिर हम कह देंगे चलो यह case में tax invoice देने की जरूरत नहीं है तो यह government ने power रखा है लेकिन अभी तक कोई notification नहीं दिया है यह तो supply of goods के case में हो, what do you mean by supply of service, service होगा तो आपने invoice कब देना चाहिए, service होगा तो आपने invoice जो है, okay बहुत ही standard format है, okay normally 30 days from the completion of service, याने on or before, okay on or before मतलब पहले तो आप दे सकते हो, याने अगर आप आज service provide कर रहे हो, तो आप पहले भी दे सकते हो, during भी दे सकते हो, लेकिन service complete होने के बाद आपको 30 दिन और available है, और 30 दिन में आप कभी भी invoice दे सकते हो, ठीक है, देखो दोनों में क्या फरक है, यहाँ पे remote तक invoice दे देना पड़ता है goods के case में, service में आपको नहीं service यह आपको 30 दिन मिलते हैं, और completion पे नहीं, 30 दिन भी extra मिलते हैं, तब तक आप invoice कभी भी दे सकते हो, उसके बाद में यहाँ पे, लेकिन banking, financial institution, NBFC और insurance company होगी, तो वो case में 45 days का time दिया गया है, I repeat, वो case में 45 days का time दिया गया है, तो 30 days and 45 days, लेकिन बेटा यहाँ पे, और क यह third वाला point जहाँ student ignore कर देते हैं, यह मैं थोड़ा आपको बताना चाहोगा, हो सकता है कि इसके उपर MCQ question पूछ ले, क्या, अगर insurance company होगी, bank होगी, FI होगा, NBFC होगा, telecom sector एड किया है, या other notified person, where service is provided to distinct person, हैने DDP, मतलब क्या कि अगर insurance company, bank या financial institution और एक्सेटरा, अपने ह इसके ब्रांच को service देती है, जो separately registered है, तो वो case में हर transaction पर 30 दिन में invoice देना possible नहीं है, क्योंकि banks में, एक मेक के branch में बहुत सारे transactions होते हैं, example की तवर पे, SBI branch from Pune और SBI branch from Surat, तो अब SBI, SBI दुनिया भर के transaction पूरे इंडिया में करती है, branch to branch between DDP, तो वो case में हर transaction पे invoice देना मतलब यह तो मर जाएगे बिचार है, क्योंकि SBI की तो 1000 से जादा branch से पूरे इंडिया में, तो यह तो मर जाएगे बिचार है, तो ऐसे case में, इनको invoice कब देना है, when supplier record in the books of account, और last day top quarter which is letter, मतलब क्या, मतलब यहाँ transaction पे invoice ना देते हुए, अगर in branch transaction होगा, तो वो case में जिस और quarter end में सब settle कर देना पड़ेगा, whichever is, okay, sorry, whichever is later, whichever is earlier, मतलब क्या, generally एक example की तोर पे, यहाँ पे inter branch transaction banking है, insurance है, यह quarterly settle करते है, मतलब समय लो, okay, पूने SBI ने सूरत SBI को service दिया, तो ऐसे case में, जितने भी transaction पूने SBI to सूरत SBI होता है, तो वो case में, यह सारे transaction जो है, okay, वो यह quarter के end में settle करते है, तो फिर ऐसे case में, transaction wise within 30 days, invoice देने की जरूरत नहीं है, जो quarter के end में, जिस दिन settle होगा, okay, उस दिन पूरा invoice एक साथ बना लिया तो भी चलेगा, लेकिन, अगर quarter के end में settle होने के पहले, अगर book entry कर दिया जाए, यानि book entry पहले कर दी, तो फिर book entry पे invoice तो वो sector के लिए इन्होंने quarter end या उसके पहले book entry, okay, which is earlier, तो वहाँ से लिया जाएगा, चली, very good, okay, चलो, फटा-फट attendance लगाओ, ये गलत बात है, आगे, आप अगर ये revision कर रहे हो, और यहाँ पे आप ये देख रहे हो, तो फटा-फट मुझे attendance सब की दिखनी चीए, अट उसके बाद में continuous supply of goods और continuous supply of service, फटा-फट मैं दो मेट बात देखूगा, सब की attendance देखनी चीए मेरे को, okay, जो भी देख रहे है, continuous supply of goods और continuous supply of service, इसकी definition मैंने चार्ट में नहीं लिये शायद, वो definition आपने, okay, sticky note से attach कर देना, definition जो book में से लिख के, मैं अभी आपको explain कर देता किया जा रहा है, जहां recipient periodically payment कर रहा है, जहां पहला point, continuous और recurrent basis पे supply किया जा रहा है, okay, supply वो electricity हो, या कोई liquid हो, okay, दूसरा electricity, gas और liquid कुछ भी हो, दूसरा वो जिसमें periodical payment सामने वाला करने वाला है, okay, यह अगर supply होगा, और any notified supply of the government, उसे continuous supply बुला जाएगा, simple word में, okay, जो goods का supply जैसे gas का supply है, उसके बाद में मैंने दूद वाले का example दिया था कि दूद वाला आपको supply कर रहा है, continuous basis पे कर रहा है, उसके बाद में यहां पे कोई liquid product है, वो supply कर रहा है, तो जो भी यहां पे, okay, चलो फड़ा fat, okay, जो भी connected है, okay, मज़ा आएगा आपको region में, आपनी, yes, like कर के attendance लगा, like कर के attendance लगा, तो continuous supply of goods होगा, okay, तो यह situation में, यहां पे invoice देने का तरीका अलग होगा, तो continuous supply of goods मतलब जो continuous recurrent basis पे supply किया जा रहा है, it may be electricity, it may be, okay, यहां पे through pipeline, okay, through pipeline or conductor or whatever the area, okay, वो मोड आप यूज कर रहा है, इसमें important क्या है, important recipient periodically payment कर रहा है, यह इनी notified goods by service, हाँ, यहां पे तीन मैने का criteria नहीं है, अगर continuous supply of service होगी, तो वहां तीन मैने का criteria अगर आपका contract तीन मैने से ज़्यादा होगा, तो ही continuous supply of service कहा जाएगा, goods case में ऐसा नहीं, goods case में 5 दिन होगा, 10 दिन होगा, 20 दिन होगा, तो भी वो continuous supply of goods कहा जाएगा, okay, यह ह क्योंकि जैसे ग्यास, ग्यास की pipeline है, ग्यास जा रहा है, कैसे रिमूर डिसाइड करें, अरे रिमूर हुआ अभी इन्वाइस दो, वो तो continuous रिमूर हो रहा है उसमें इन्वाइस देना पॉसिबल नहीं है, इसलिए उनके लिए separate criteria खा और उनके लिए क्या, क्राइटरिय रखा है, कि दोनों contract के अंडर में supply होना चाहिए, एक वर्ड बड़ा important है, कि दोनों contract के अंडर में supply होना चाहिए, तो ऐसे situation में, और के continuous supply of services में, अगर आप successive statement या successive payment आप जैसे दुद वाला, दुद वाला मंतली जो है, आपको एक statement बना के देता है, या यहाँ पे newspaper वाला, या फिर gas का आपका मंतली statement आता है, तो जिस दिन successive statement बन रहा है, या फिर successive payment एक साथ payment आ रहा है, whichever is earlier, okay, तो यहाँ पे on और before, okay, आप invoice दे सकते हो, समझ लो, आपका, यहाँ पे दुद वाला, अगले मेने के पास तारीक तक आपको statement बना के देता है, तो वो पास तारीक या उसके पहले कभी भी tax invoice दे सकता है, ख्यार रखना, supply of goods के case में, successive statement और successive payment, whichever is earlier, लिखना हो, तो ल current basis पे दिया, under contract दिया, और period 3 months से ज़्यादा है, और periodical payment है, और any service notified by the government definition लिख लेना बेटा, आपको काम आएगी, यहां sticky notes लगा के बाद में चार्ट में अगर print out लिया होगा तो, तो ऐसे situation में, वो case में, यहाँ continuous supply of service कही जाएगी, अब यहाँ पे next हम देखे, तो continuous supply of service में इन्होंने invoice देने के तीन criteria रखे, come on यार, continuous supply of service के invoice देने के तीन criteria रखे है, पहला, okay, due date of payment ascertainable in a contract, okay, due date of payment ascertainable, मतलब यह क्या है, यहाँ पे ऐसा है, कि समझ लो मेरा renting agreement हुआ, और rent agreement मेरा यहाँ पे, okay, 11 मेने का हुआ है, 11 मेने का rent agreement मतलब period जो है, तीन मेने से ज़्यादा ह तो वो case में continuous supply of service बुला जाएगा, अब अब वो continuous supply of service बुला जाएगा, तो वो situation में मैंने contract में clear लिखा हुआ है, कि हर मेने के 10 तारीक के अंदर मेरा tenant, मेरा recipient payment करेगा, तो यह payment जो है, वो recipient, अगर आपको लिखना है, तो लिख देना कि data payment by recipient, और वो due date fix है, मैंने अपने contract म due date fix की हुई है, कि मेरा tenant जो है, वो 10 तारीक के अंदर मुझे pay करेगा, तो ऐसे situation में, as a landlord मुझे कब तक invoice देना पड़ेगा, तो ऐसे case में, दोस्तो, as a landlord मुझे invoice देना पड़ेगा, और वो invoice देना पड़ेगा, 10 तारीक है उसके पहले, on or before, और के 10 जो due date fix की है, तो such due date के पहले आपको वो invoice देना पड़ेगा, जैसे annual maintenance contract, annual maintenance contract साल भर का लिया हुआ है, और आपने जो है, यहाँ due date fix की हुई है, तो वो due date जब जब भी आएगी, to that extent, जितना भी मैं service देता हूँ, जितना भी मैं rent लेता हूँ, वो case में, यहाँ पे उतने amount तक का invoice आपको due date के पहले issue कर देना पड़ेगा, अगर due date ascertainable होगी, अगर due date ascertainable नहीं होगी, जैसे example की तौर पे मैं कोई class ले रहा हूँ, और class 6 मैंने का है, और 6 मैंने class कर ले दे वग, student मेरे पास आया, और उसने कहा कि sir, मैं payment कहसे करूँ, मैंने खुद हो कही कहा, तीन installment होगी, मैंने periodical payment में ले आप तीन installment में pay करोगे, लेकिन installment की date fix नहीं किया, मतलब कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, कि मैं installment की date fix कर रहा हूँ, कि देखो अभी आपको आज देना है, फिर दो मैने बाद देना है, और date लिखकर दे दिया मैंने, कि आपको यहाँ पर इस date को देना है, लेकिन यह case में मैंन अगर ऐसा टनेबल नहीं होगी, तो date of payment received, याने जब-जब भी student मुझे payment लाके देगा, उस दिन या उसके पहले, मैं कभी भी tax invoice दे सकता हूँ, date of payment यह date of payment equals to date of payment by recipient, यह लिख देना, date of payment, मतलब date of payment by recipient, यह आप लिख सकते हो, यहाँ पर, next, event fix in a contract, event fix in a contract मतलब क्या, कि मतल यहाँ पर बहुत सी बार, जब continuous supply service होता है, तो payment event wise होता है, अब event wise कैसे होता है, जैसे ले लो construction service, और कि मैं construction service दे रहा हूँ, आपको पूरा building बान के दे रहा हूँ, अब building बान के दे रहा हूँ, इसमें due date fix नहीं है, पर मैंने event fix किये, event fix किये मतलब क्या, प्लींद पे इत प्लाब service दे रहा है, जैसे architecture service, construction service, और उसमें event fix किये होँ, इसमें क्या, event fix किये होँ, तो जिस दिन वो event complete हुआ, जैसे plint complete हुई, और plint पे मैंने कितना माँगा है, 30%, तो मुझे 30% का invoice, और कि last job completion of event, अब जिस दिन plint complete होगी, उस दिन या उसके पहले, मुझे वो invoice issue करना पढ़ेगा, दोस्तों, exam के इसाब से very very important, इसके उपर case study आ सकती है, और इस related questions अच्छे से पढ़के जाना है, इस बार आपके exam में इसके उपर case study expect कर रहा हूँ, तो इस तरह से 3 event मैंने यहाँ पे दिये, समझा होगा, तो कहिए yes, yes, okay, MZ, MZ, मजा आ गया, और कि यह speed से हम response मुझे समझेगा, और दोस्तों, यहाँ पे जितने भी student connected है, okay, फटा फट अपनी attendance लगा, ऐसे मत करो, और अभी समझा होगा, तो like करो, फटा फट, okay, और MZ, MZ type करो, very good, मजा आ गया, okay, उसके बाद में यहाँ पे, next हम बात करेंगे, good sent on return और approval basis, good sent on return और approval basis मतलब क्या, okay जैसा आप sale हो रहे है, sale हो रहे है, तो example की तोर पे मैंने बहुत basic और day-to-day life का example अपने class में भी लिया था, और मैं अभी भी लिया रहा हूँ, शायद आपने नहीं देखा होगा, लेकिन अभी किसी ने बच्पन में जरूर देखा होगा, कि यहाँ पे, okay, sale on approval or return basis में क्या ह अज़ाओं पे, ऑज में मेरे घर पे आता है, okay, वो पूरे अपने रिक्शा में आता है, रिकशा मतलो आटो रिक्षा में आता है, 20 साल से आता है हमारे गर में, और वो सब साड़ी लेके आ रहा है, okay, यहाँ आँनि मेरे इसके गठे बानके आता था, फिर वो जो ए, okay, घर में बैठ जाता था घर की सारी लेडीज एरे मेरी ममी भाबी वगरे सब बुआ वगरे सब बैठ जाती थी उसके पास वो सब को साड़िया बता रहा है जैसे आपने अमीर घराने में जोईलर्स वाले को देखा होगा ऐसी मुवी में देखा होगा जोilares आ गएा घर पे बता रहा है तो वह क्या है कि हो जब अपनेर उस से इवेंट को धेन रखना है अपने वेराउंट से गुट्स को रिमू करता था और गुट्स को रिमू करके घर पे आता था और गर पे आकर वो सब को सारीया बता रहा है अब कि आप तो बावी जी यह रख लू आप यह अच्छ लगाआ अच्छ लगेगी अब मै आज भी के बाप मेरे वाइफ पहले की बात आप न केंग क्योन जब मैं पहले की वार सुंता ने करने वाइफ हुआ ऐसे डो सुँंती जमाह्यों अब भहाद सुरूर की ऑवगो आप सिब देखो, नहीं अच्छ लगी तो मैं वापस लेके जाओगा, एने गुड्स सेल हो रहा है, बट अपरोल और रिटन बेसिस, मतलब अपरोल नहीं तो रिटन कर लोगा, ऐसे केस में वह सारी वाला इन्वाइस कब बनाएगा, तो वह सारी वाला इन्वाइस कब बनाए इसके केस में नॉर्मल रूल रिमोल पर पॉसिबल ही नहीं है, वह कब बनाएगा, ओके जब यहां पे कस्टमर से अपरोल मिल जाएगा, ओके जब कस्टमर से अपरोल मिल जाएगा, ओके वह केस में उस दिन वह इन्वाइस बनाएगा, आप कह लिखो के बिफोर और अड़ Gr Lobd by recipient। अगर शे मेने के अंदर अप्रोल नहीं एकवस शे मैने के अंदर आपरोल नहीं मिला, from removal तो जिस दिन 6 months complete होगे उस दिन वो invoice बनाएगा लेकिन यह जो criteria only goods के case में applicable है यह service के case में applicable नहीं है only goods के case में applicable होगा उसके बाद में बिटा यहाँ पे session of supply of services, session मतलब क्या कभी कभी क्या होता है कि specially service contract, service contract in between बंद हो जाते हैं जैसे मैं अभी में example लेता हो एक interior decorator था और मैंने अपने office के लिए उसको लगाया हमारा contract समझ लोग एक लाग रुपे का decide हुआ लेकिन उसने कुछ activity के बाद देखा कि यार वो सही डंग से नहीं कर रहा है और कि उसकी कुछ 20% activity हो गई थी और 20% activity होने के बाद देखा कि उससे ही डंग से नहीं करना है मैंने का नहीं तू नहीं मत कर अब contract तो एक यहां पर एक लाग रुपे का हो गया था पूरा लेकिन मैंने 20% service पर कर दिया मैंने का नहीं आप तुझे नहीं करना है अब वो इंटियर डेकोरेटर को देखो वो इंटियर डेकोरेटर जो है यहां पर जहां तक देखा जाए उसने 20% का service complete कर दिया था तो लौ क्या कहता है लौ यह कहता है कि अगर किसी भी service provider की service जो in between in seize हो जाए तो to that extent यह जितना उसने service दिया कितना उसने service दिया 20% जो दिया है अगर उसने 20% service दिया है तो 20% service तक का उसको invoice देना पड़ेगा at the time when services cease यहने जिस दिन seize कर दी उसी दिन invoice देना पड़ेगा और वो invoice to the extent of supply made और कि जितना supply किया उतने supply था कि invoice देना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों यह हमने अलग-अलग situations देखी कि जहाँ invoice कैसे issue किया जा सकता और सारी situations मैंने इसमें cover कर ली आपके लिए एक home work sticky notes पे continuous supply of service और continuous supply of goods के यहाँ पे definition लिख लेना और यहाँ attach कर देना करोगे अब यहाँ पे content of invoice और voucher एक बार पढ़ लेना मतलब क्या आपके invoice में क्या होना चाहिए मैं सबके नहीं दे रहा हूँ पर यह जरू देख लेना कि वह और कि name address और GSTN supplier का होना चाहिए HSN उसके बाद में consecutive serial number series और invoice number होने चाहिए date of issue होना चाहिए name and address और GSTN of recipient अगर recipient registered है B2B transaction है तो उसका भी GSTN चाहिए other details of unregistered recipient मतलब unregistered होगा तो at least उसकी भी details होनी चाहिए और यहाँ पे अगर amount 50,000 से ज़्यादा है यह मैं मेरे तरफ से बोल रहा हूँ amount 50,000 से ज़्यादा है तो उसका address भी और place of supply भी होना चाहिए HSN code, description of goods, quantity of goods, total value, taxable value, GST tax rate अलग से mention होना चाहिए amount of tax, place of supply भी होना चाहिए address of delivery, अगर river charge होगा तो वहाँ पे एक option होना चाहिए river charge होगा तो river charge पे tick का option होना चाहिए कि भाई इसका tax recipient देगा और कि digital signature अगर required होगी तो वह nature of document, quick QR code, okay QR code भी यहाँ पे especially invoice के case में QR code compulsory है और अगर आपका 500 करोड से ज़्यादा turn or होगा तो वह situation में unregistered को supply किया तो QR code और कि यहाँ पे जरूरी है उसके बारे में आगे पढ़ेंगे next very very important इसके उपर आपको question आ सकता है और वो question क्या आएगा okay कौनसी ऐसी केसे से जहाँ tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा very very important exam में इसके उपर question आएगा एक बार फिर से कौनसी ऐसी केसे से जहाँ tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा okay तो issue of tax invoice अगर आपका per transaction I repeat आपका per transaction value less than 200 होगा अगर आपका per transaction value less than 200 होगा और supply B2B होगा supply B2B होगा तो वो केस में invoice तो देना पड़ेगा मतलब B2B के case में invoice देना पड़ेगा क्यों न आपका transaction 150 रुपे का होगा जैसे मेरी company मेरे company कोई stationary shop गई और मैंने का एक pain देना पचास रुपे का हुआ तो वो जो pain 50 रुपे का होगा लेकिन मैंने का नहीं भाई मुझे company के नाम पर बिल चाहिए तो वो okay 50 रुपे का क्यों न पड़ेगा वो company के नाम पर बिल होगा तो उसे मुझे GST देना पड़ेगा okay okay transaction less than 200 होगा लेकिन okay यहाँ पर B2C होगा B2C होगा तो वो case में यह देखो multiplex होगा तो multiplex में tax invoice देना पड़ेगा और आपका tax invoice strict ही माना जाएगा अगर multiplex screen होगी तो okay अगर recipient tax invoice मांगता है B2C के case में तो वो case में देना पड़ेगा बस एक ही ऐसी case है एक ही ऐसी case है यहाँ पर कि अगर अगर यहाँ यहने अगर आप यह लिखो के देखो अगर invoice value less than 200 है और आप यह supply कर रहे हो तो आपने tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा tax invoice नहीं भी दिया चलेगा पर इसके तीन exceptions है exception तीन पहला अगर B2B transaction होगा तो देना पड़ेगा multiplex होगा तो देना पड़ेगा recipient tax invoice चाहता होगा तो देना पड़ेगा even in case of B2C transaction तो आप पहली line लिखोगी कि value less than 200 होगा तो invoice देने की ज़रूरत नहीं है tax invoice देने की ज़रूरत नहीं है लेकिन तीन exceptions है उसके बाद में अगर आपने tax invoice नहीं दिया होगा क्योंकि transaction चोटे-चोटे बच्चा chocolate मांगने आ गया बच्चा station नहीं मांगने आ गया B2C transaction है और वो यहाँ tax invoice नहीं मांग रहा है तो फिर अगर आपने tax invoice नहीं दिया होगा तो at the end of the day यह बहुत important statement है at the end of the day आपको उसका एक consolidated पूरे दीन का जितने भी आपने छोटे-छोटे transaction किये B2C और उसमें आपने tax invoice नहीं दिये तो at the end of the day आपको एक complete invoice बनाके रखना पड़ेगा okay complete invoice बनाके रखना पड़ेगा for the purpose of audit समझ लो मैंने सुबह 20 रुपे की chocolate बेची stationary shop है फिर एक pencil बेची 5 रुपे की फिर मैंने customer आया B2C मैंने 10 रुपे का और कोई बेचा ऐसे सारे transaction की total का एक consolidated invoice आपको बनाके रखना पड़ेगा तो ये important provision है अगर value 200 अगर value 200 है उससे जाता है तो फिर तो आपको B2B हो या B2C हो आपको invoice बनाना पड़ेगा तो इस तरह से हमने tax invoice के concept देखे और कि goods के case में service के case में 200 रुपे से कम होगा तो वह भी देख लिया चलो आजाए manner of issuing tax invoice आप tax invoice कैसे दोगे तो आप tax invoice जो दोगे ये triplicate copy में दोगे generally supply of goods होगा सुनिए supply of goods होगा तो आप tax invoice की 3 copy बनाओगे service होगा तो आप tax invoice की 2 copy बनाओगे और tax invoice की सारी details gstr1 में gstr1 में देना पड़ेगा लेकिन कुछ case में e invoice कुछ case में e invoice आपको बनाना पड़ेगा और उसमें invoice reference नमबर देना पड़ेगा अगर आप e invoice बनाते हो तो फिर ये copies की जरुबत नहीं है e invoice concept क्या है थोड़ा मैं आपको ये समझा दूँ हाँ e invoice concept क्या है थोड़ा मैं आपको ये procedure से समझा देता हो okay e invoice जो है अब आपके आपका आप खुद नहीं बनाओगे example की तोर पे ये procedure दिए easily समझने के लिए supplier है और recipient है और आप e invoice के notified category में आते हो सुनो e invoice के notified category में आते हो ठीक है sorry बेटा तो ऐसे case में आपको e invoice के registration portal पे जाके क्योंकि ऐसे invoice के registration portal बना के लखे जिसको IRP कहते है ये portal पे जाके invoice बनाना पड़ेगा आपको सारी details यहाँ पे schema आता है तो आपको सारी details including transport detail भी दे दो आपको यहाँ पे वो schema में आपको complete करनी पड़ेगी वो आपको Excel upload करनी पड़ेगी schema में complete करनी पड़ेगी और वो सारी details complete करने के बाद यहाँ पे आपका invoice validation होगा QR code होगा IRN invoice reference number जो 64 character का होगा और QR code वो generate होगा वो generate होने के बाद आपको invoice की PDF copy आ जाएगी मतलब आप invoice नहीं बना रहे हो आप invoice portal पे जाके invoice बना रहे हो और वो जो invoice की PDF copy आ गई वो आपने recipient को issue किया तो भी चलेगा इसका फाइदा क्या होगा अगर आप invoice बना रहे हो यह नीचे वाले page पे दिख जाएगा आपको invoice okay IRP पे आपने generate किया पर यह जो IRP portal है यह data जो उसने capture किया वो GSTN portal पे भेज देगा वो e-way bill portal पे भेज देगा GSTN portal पे जैसी भेज देगा आपका GSTR1 आपको अलग से बनाने की जरुवत नहीं है वो auto update हो जाएगा और यह अच्छी बात है और e-way bill की भी information जो है वो auto update हो जाएगी तो यह invoice के फाइदे भी है चलिए दोस्तों अब आते invoice concept है invoice का meaning जो है आपको दो line में simple में में लेखना है invoice essentially involved reporting details of specified GST document to a government notified portal and obtaining a reference number इन वाइज आप भी है तो यहां पे ध्यान से सुनिएगा anyways जो है यह invoice यह यह पे government portal से आपको invoice बना के लेना है और वह government portal होता है आपका IRP portal यह जो government portal होता है इसको IRP portal कहते है और इस INRP portal से आपको अपना invoice करवा के लेना है next इस बार जो amendment हुई है आपके time के लिए तो invoice की limit जो है इन्होंने change की है पहले invoice की limit originally 20 था okay मतलब यहाँ पर एक साल पहले फिर 10 हुआ और आपको भी applicable है यहाँ पर 5 crores का limit मतलब अगर आपका aggregate turnor जहां से सुनिएगा अगर आपका aggregate turnor since 1718 यहने अगर 2017-18 से कभी भी सुनिएगा 2017-18 से कभी भी आपका aggregate turnor 5 crores now applicable limit is 5 crores तो अगर 2017-18 से कभी भी आपका turnor 5 crores से जादा हो गया होगा तो वो case में आपको current financial year में invoice बनाना पड़ेगा जहां से सुनिएगा आपको उसी present year नहीं लेना है 2017 से लेके तो जब तक आपका current financial year नहीं आता है तब तक कोई भी financial year में आपने 5 crores cross कर दिया होगा तो आपका जो invoice limit आपको invoicing concept applicable हो जाएगा most important point अगर आप अभी chart में या मेरे explanation में या कहीं notes में या आपके पुराने notes में 20 crores या 10 crores सुनते हो तो ignore कर देना और applicable limit जो है वो आपके लिए कितनी रहेगी बेटा 5 crores applicable होगी then चलो और इसको notified person माना जाएगा यहने जिन्हों यह limit cross कर दी उनको notified person यह माना जाएगा ठीक है उसके बेटा बात में यहाँ पे इन्वाइस पे आपको 64 character का IRN generate करना पड़ेगा इन्वाइस without IRN और आपने वो limit जो cross कर दी और वो cross करने के बाग आपने मतलब देखो सिर प्रिविएस यह year नहीं देखना है अगर जैसा अभी आपका year है समझ लो एक्जामपल लो कि आपका current year है 23-24 तो 23-24 में अगर इन्वाइस जरूरी है क्या तो आपको क्या देखना है आपको यह देखना है कि मैंने 17-18 में 18-19 में 19-20, 20-21, 21-22, 22-23 और कोई भी financial year में अगर मैंने 20 यहाँ पर यह जो limit है sorry यह जो notified limit है और यह notified limit मैंने cross कर दी होगी किसी भी year में पिछले 5-6 साल में तो मुझे invoice यह साल compensory हो जाएगा और मुझे IRN generate करना पड़ेगा और यह limit अब update कर दो क्योंकि आपके attempt को यह limit applicable है अगर पूरानी limit होगी तो scratch कर देना और आपके attempt को अब यह नई limit applicable है और यह limit आप update कर दीजिएगा देख रहे हो कितने limit है yes और no चलिए उसके बाद में यहाँ पे next मैं कहोगा document covered in invoice मतलब आपको invoice portal पे क्या आप invoice update कर सकते हो credit note debit note भी आपको update करना पड़ेगा अगर आपका turn or aggregate turn or notified limit से ज़्यादा है e invoice आपको स्री B2B के case में बनाने पड़ते है सुनिये द्हान से e invoice आपको स्री B2B के case में बनाने पड़ते है B2C transaction में invoice बनाने की जरूरत नहीं है या for export होगा for the purpose of export registered person होगा export भी होगा तो आपको invoice बनाने पड़ेंगे B2B और export non requirement of invoice very important कहा invoice जरूरत नहीं है B2C के transaction में invoice जरूरत नहीं है अगर ISD invoice issued by input service distributor यह concept जो है यहाँ पर final level पर detail में है अगर invoice issued by ISD होगा तो आपको invoice बनाने की जरूरत नहीं है import of goods की bill of entry के case में आपको invoice बनाने की जरूरत नहीं है पर export के case में आपको बनाना पड़ेगा उसके बाद में invoice in case of reverse charge धान से सुनिएगा reverse charge के case में अगर 94 का reverse charge है तो 93 का reverse charge है वाट्योरीट में भी आपको reverse charge में अगर देखो reverse charge में recipient को invoice बनाने पड़ते है कुछ case में recipient self-invoising system होता है तो reverse charge में invoice बनेगा लेकिन import of service होगी तो नहीं बाकी सारे reverse charge में आपका invoice बनेगा उसके बाद में exemption from invoice invoice किसको किसको लागू नहीं होगा यह भी important पढ़के जाना यह भी important पढ़के जाना ओके तो invoice कब-कब लागू होगा तो invoice government department local authority special economic sorry okay sorry इन लोगों को exemption है from invoice को government department local authority यह invoice नहीं बनाएगे special economic zone insurance company banking company fi nbfc यह invoice नहीं बनाएगे okay gta invoice नहीं बनाएगा okay उसके बाद में passenger transport service में buses वगरे जो ticket होगे वो invoice नहीं बनाएगे और cinematographic film में जो आपको ticket मिलती है वो invoice नहीं बनाएगे इनको invoice लागू नहीं होगा बस बेटा इतना अच्छे से पढ़के जाना invoice का मैंने सब कुछ इसमें cover कर लिया है इसके बाहर आपको question नहीं आएगा then okay अब आते invoice मैं पूरा invoice के बारे में पढ़ा रहा हूँ invoice normal 200 रुपे का उसके बाद में copies उसके बाद में invoice concept okay हाँ और एक बाद के दो invoice अगर आप generate कर रहे हो पोर्टल के थूँ तो आपको triplicate या duplicate copy नहीं बनानी पड़ेगी okay अब revise invoice okay revise tax invoice क्या है revise tax invoice में आपका बता दू कि if you label for registration मतलब समझे लो आज आपका aggregate turn और जो है 10 लाग 20 लाग या 40 लाग cross हो गया है और 10 लाग 20 लाग आपका aggregate turn और cross होने के बाद you are liable for registration या फी section 24 में आप mandatory registration में आगे mandatory registration में आगे मतलब आपने interstate आउटवर्ट supply कर दिया आपने यहाँ पे CTP NITP या river charge whatever it में भी तो आपने जो है okay mandatory registration में आगे तो वो case में okay आज अगर आप liable होते हो तो law क्या कहता है lawyer कहता है कि 30 दिन में आपने apply कर देना चाहिए और जब आप apply करोगे उसके बाद rc आएगी तो देखो आज मैं liable हो गया मतलब आज से मेरे को gst liability आ जाएगी मतलब क्या मतलब आज से मुझे customer को gst pass on करना पड़ेगा लेकिन मैं apply करोगा apply करने के बाद rc आएगी तो rc आने के बाद ही मैं invoice दे सकता हो तो ऐसे situation में जिस दिन मैं liable होआ जिस दिन मैं liable होआ वहां से जब तक मेरी RC नहीं आती है तो वह period में tax invoice दे नहीं सकता क्यों नहीं दे सकता tax invoice क्यों ले वह period में मेरे पास gst जैसे ही मेरी RC आ गई तो इस period के B2B invoices, I repeat, B2B invoices, each invoice मुझे, okay, RC आने के बाद, उसके आगे एक मेने में, ये पुराने invoice, जब से मैं liable हुआ, जब से मैं liable हुआ, ये पुराने invoice जो है, आपको, okay, revise करके देने पढ़ेंगे, जब भी revise concept, revise invoice का short note पूछा, तो ये simply मत लिख से, revise invoice बलेंगे, ऐसा नहीं है, revise invoice मतलब क्या, कि जिस दिन RC आई, तो ये, जब मैं liable हुआ, वहा से RC तक के invoice मुझे, आगे के एक मेने में, आगे के एक मेने में, ये सारे invoice customer को, यहाँ पे revise करके देने पढ़ेंगे, तो देखिए, वो क्या कहते है, revise from effective date of registration till the date of issuance of RC, within one month from the date of issuance of RC, consolidated revised tax invoice, register person में issue, consolidated revised tax invoice, in respect of all taxable supply, made to a recipient, who is not registered, who is not registered, मतलब क्या कि जो B2C transaction है, B2C transaction के case में, वो consolidated invoice issue कर सकता है, और in case of interest rate supply, where value of supply does not exceed 2,50,000 to an unregistered person, तो आचार में इसको अच्छे समझते है, revise, chart में अच्छे समझते है, revise tax invoice, अगर transaction B2B है, वो intra हो या inter हो, come on, अगर transaction B2B है, और वो intra हो या inter हो, और के आपको हर invoice, जो वो period का है, जब से आप liable थे, till the RC, हर invoice आपको revise कर के देना है, each invoice revise कर के देना है, B2C होगा, तो B2C होगा, अगर आपने unregistered को दिया होगा, intra state होगा, तो हर invoice revise करने की जरुबत नह है, उस period में आपने जितने भी, okay, sale किया होगा, कब से, जब आप liable होए, till GST, उस period का consolidated invoice भी बनाया तो भी चलेगा, okay, मतलब सारे transaction का, समय लो, okay, 12% rate वाला, जितने भी goods बेचे उसका एक invoice, उसके बाद में, okay, 5% वाला, जितने भी goods बेचे उसके invoice, तो आपने consolidated revise बनाया तो भी चलेगा, ठीक है, लेकिन अगर आपने B2C transaction किया होगा, तो वो case में interstate किया होगा, तो supply up to 2.5 lakhs होगा interstate में, तो वो case में consolidated tax invoice चलते हैं, लेकिन आपकी supply की value, आपकी supply की value अगर 2.5 lakhs से ज़्यादा होगी, कोई particular state में, okay, कोई particular state में, जैसे मैंने गुजरात में बेचा म और गुजरात में ही मेरी supply की value, okay, 2.5 के ज़्यादा है, तो फिर मुझे each invoice revise करना पड़ेगा, क्योंकि उस invoice की value 2 lakhs से ज़्यादा है, okay, RC मतलब registration certificate ना लाएको, okay, revision कर रहे हो आप, वो भी rapid revision कर रहे हो, okay, next बेटा bill of supply, यह आपने देख लिया revise invoice, exam के लिए important, इस पे exam में question आ सकता है, revise invoice पे, okay, बेटा देखो, registration, invoice, return, यह chapter के marks मत छोड़ना, बहुत easy chapter है, और अभी आप मेरे साथ revise कर रहे हो, अच्छे समझ में आ रहे है, मुझे बताइए, अच्छे समझ में आ रहे है, yes or no, बोलो, अच्छे समझ में आ रहे है, yes or no, सभी मेरे साथ invoice हो जाए, okay, yes sir, बहुत अच्छे समझ में आ रहे है, और क्या, नालाय को attendance नि लगाई, attendance लगाओ जो भी connected है, like करके, very good, चली, अब bill of supply, यह भी important, bill of supply कब देना पड़ता है, यह भी important, ठीक है, एक होता है tax invoice और एक होता है bill of supply, bill of supply आपको तीन cases में देना है, okay, अगर आपका supply exempt है, exempt includes need rate, अगर आपका supply exempt है, या need rate है, goods or service का, तो वहाँ bill of supply देना है, अगर आप composition scheme में है, अगर आप composition scheme में है, तो वहाँ आपको bill of supply देना है, ख्याल रहे है, ऐसा supply जिसमें GST नहीं लगाना है, exempt या composition scheme, तो वह bill of supply देना है, अब क्या student या mistake क्या करते है student यह सूचते है कि composition scheme में bill of supply आता है नहीं भाई, नहीं, composition scheme में नहीं, bill of supply आपका अगर exempt supply भी होगा, तो भी आपको bill of supply देना है, उसके बाद में export invoice, उसके बारे में to SCZ, supply to SCZ developer या authorize operation, मतलब आपको आपको ऐसा invoice पर लिखना पड़ता है, कि यह supply export के लिए, या SCZ के लिए SCZ developer के लिए, on payment of integrated tax, आप उसके बार IGST दे रहे हो या फिर, यह जो supply करे हो under bond, आपको आपको under bond या later of undertaking देना पड़ता है अगर यहाँ पर CA final के student देख रहे होगे, तो यह with payment of IGST और with bond यह हमने बहुत डिटेल में देखा था under IGST act, इंटर में IGST act नहीं है, पर final level पर IGST act जो है, उसमें हमने यहाँ पर बहुत डिटेल में देखा है इस बात को yes or no, clear उसके बाद में कुछ additional detail आपको export invoice में देनी पड़ती है जैसे name and address of recipient क्योंकि other country का है, address of delivery name of country, कौन से country में जा रहा है वो आपको यहाँ पर details देनी पड़ती है अब last वाला part भी MCQ question में आ सकता है, और last वाला part के MCQ question में आएगा, कि अगर बंदा taxable और exam कुछ taxable है, तो क्या मैं exam के अलग बनाओ, taxable के अलग बनाओ क्यों क्योंकि exam को bill of supply देना पड़ता है और taxable को tax invoice देना पड़ता है, तो क्या मैं अलग-अलग बनाओ नहीं, आप combine bill बना सकते हो और पर उसका नाम होगा title होगा invoice come bill of supply यानि आप उपर title देदो invoice come bill of supply जिसमें, और के exam item और taxable item दोनों के एक ही bill में दिया तो भी चलेगा, लेकिन आपको title देना पड़ेगा invoice come bill of supply ठीक है तो ये देखा हमने invoice से related सारे concept एक ही page में, normally invoice कैसे देना चाहिए, 200 का invoice कैसा होना चाहिए, invoice कैसे होना चाहिए, revise invoice कैसे होना चाहिए, bill of supply कैसे होना चाहिए, export invoice कैसे होना चाहिए, combine exam taxable होगा, तो आपका invoice कैसे होना चाहिए और क्या चाहिए, यार मैंने सब तो cover कर लिया यहाँ पर देखो फटा फटी यहाँ पर, अब नीचे आजाओ, e invoice की process हमने देखी, अब HSN, HSN एक code होता है जो goods को दिया जाता है HSN code, तो यहाँ पर अब यह देख लो, HSN code आपको अपने invoice में कब देना पड़ता है important, इसके उपर MCQ question आ सकता है HSN code आपको invoice में कब देना पड़ता है ठीक है यह देखो, अगर आपका supply B2C होगा और B2B होगा तो अगर आपका supply B2B होगा तो आपको mandatory to mention HSN invoice invoice में HSN देना ही पड़ेगा अब mandatory होगा है अगर transaction B2B होगा तो आपको HSN देना ही पड़ेगा अब इसमें भी क्या है if aggregate turnor of preceding financial year up to 5 UCR होगा तो 4 digit का HSN देना है और अगर aggregate turnor आपका preceding financial year में more than 5 UCR होगा तो आपको 6 digit का HSN देना है 6 digit का HSN देना है clear? yes or no? पहली बात तो अगर transaction B2B होगा तो आपको HSN अब invoice में mention करना ही पड़ेगा वो product code होता है बस 4 digit का देना है या 6 digit का देना है तो यहाँ आपको आपका aggregate turnor preceding financial year में क्या है उसके बेस पर transaction B2C होगा if aggregate turnor of supply in preceding financial year is up to 5 UCR तो HSN देने की जरूबत नहीं है पर more than 5 UCR होगा पिछले साल में आपका aggregate turnor तो आपको एक बात यहाँ गडबड होगी बाता यहाँ पर need to mention HSN of 6 digit यहाँ इसा चीए हो no नहीं चीए if aggregate turnor of preceding financial is more than 5 UCR need to mention HSN of 6 digit ठीक है 6 digit का हुआ गलती से no आया है वो scratch कर देना ओके तो यह case में हमने HSN देखा चलो voucher voucher में आ जाते है यहाँ पर vouchers में आ जाते है अब देखो हमारे invoice के related सारी चीज़े हो गिया यह पूरा invoice था tax invoice अलग अलग type के invoice invoice कैसे generate होगा invoice में HSN कैसे होगा invoice में QR code कब होगा यह सब कुछ हमने देख लिया ठीक है यह सब कुछ हमने देख लिया आपके chart में 50 होगा तो 20 कर देना अब भी बार बार मत पूछ हो या आपके chart में 50 होगा तो यह 20 CR कर देना invoice अब 50 पे नहीं 20 पे हो गया आपके attempt के लिए ठीक है तो 50 होगा तो 20 कर देना इसको ठीक है चलिए अब आते हैं वाउचर स्पैन वाउचर भी एक फॉर्मेलिटी है जो GST में दी गही है तीन टाइप के आपके वाउचर होते हैं तीनों भी बहुत important है question आ सकता है तीनों भी बहुत important है question आ सकता है पहला लेता हूँ आपका receive voucher receive voucher मतलब advance देखें जब आपको advance मिलता है तो वो supply माना जाता है और time of supply के हिसाब से अगर आपको advance goods का मिलता है तो GST देने की जरुवत नहीं है क्योंकि notification 66 by 2017 आ जाता है और notification 66 by 2017 केता है कि अगर supply of goods है तो advance पे GST नहीं देना पड़ेगा invoice पे ही देना पड़ेगा या last date of invoice पे ही देना पड़ेगा इवन दो advance पे GST नहीं होगा लेकिन आपको goods का advance मिले या service का advance मिले आपको उसका एक covering document देना पड़ता है as per GST law और वो covering document आपको देना पड़ता है क्या बेटा तो वो है receive voucher दुसरी बात service है तो service पे तो advance पे भी GST आता है तो उसका covering voucher होना ही जरूरी है तो in simple word goods हो या service हो आपको receive voucher देने पड़ेंगे और advance ये specially जब advance मिलता है और के वो advance के case में देने पड़ते है now very very important इसके उपर again MCQ question आ सकता है क्या अगर जब आपको advance मिल रहा है और rate of tax या nature of supply is not determinable समझ लो किसी किया शादी है और मेरी किराना shop है और मेरी किराना shop है उसने मेरे पास है कि सर हमारे हाँ एक event है शादी है आपके हाँ से 5 लाग का माल खरीदना है मैंने का अच्छी बात है 5 लाग का माल वो खरीदने वाला है उसने का कि यार मेरे हाँ से 2-3 बंदे आएंगे उनको रोकना मत वो जो भी जरुबत होगी वो दे देना उनको ओके यह 5 लाग का माल और उसने मेरे को 3 लाग का advance दे दिया अब वो 3 लाग लेकिन वो जो है मेरे हाँ से कोई 1-2 एटम नहीं ले जाने वाला है मेरे हाँ से 10 एटम लेके जाने वाला है 10 एटम में अलग-अलग rate के है कोई यहाँ पे 5 परसंट है कोई 12 परसंट है लेकिन उसने मुझे एक लंसम advance दे दिया अब चलो एक goods का इसलिए GST नहीं आएगा सर्विस का ले देते है तो मेरी catering सर्विस है प्लस मैं शादी के लिए यूटेंसिल भी और अलग-अलग equipment रेंड पे देता हो तो अब क्या हुआ कि अब मैं catering भी देता हो यूटेंसिल भी रेंड पे देता हो decoration service भी देता हो तो उसने मेरे 5 लाग रुपे 5 लाग रुपे का contract है उसमें से 2 लाग रुपे मुझे दे दिये पर ये 2 लाग रुपे में catering का क्या decoration का क्या इसका क्या मुझे नहीं पता कि किसका कितना दिया लंसम 2 लाग रुपे दे दिये तो जब आपको advance मिलता है और advance में आप multiple services दे रहे हो okay multiple goods दे रहे हो पर goods के case में advance का importance ही नहीं है क्योंकि TOS आता नहीं इसलिए में goods का example लेके कोई फायदा भी नहीं है मैं example जो लूगा दो बेटा यहाँ पे service कही लूगा okay example लूगा दो service कही लूगा तो अब ऐसे situation में यहाँ पे service जो है okay multiple service दे रहे हो advance lump sum आया है मुझे नहीं पता कि क्या rate लगा हो क्योंकि अलग-अलग rate है मुझे नहीं पता यहाँ पे कि मेरा nature क्या होगा मेरा nature of supply है intra होगा या interstate होगा कुछ भी नहीं पता तो law क्या कहता है जब आपको कुछ नहीं पता तो हम आएंगे वो कहते है कि अगर rate नहीं पता advance मिला और कौनसा rate लगाना नहीं पता तो आप flat 18% से advance पर tax लगा दो flat 18% से बात कतम और आपको nature नहीं पता तो सबको interstate बोल दो सबको interstate बोल दो इसमें undue hardship होती है कैसे होती है मैं उसके लिए discuss नहीं करूँग अब बस आप दो line याद रखना जब भी advance मिल रहा है rate नहीं पता तो flat 18% से लगा दो और अगर nature नहीं पता तो आप interstate उसको treat कर दो that's all ये था regarding to receive voucher second आपको सवाल आता है refund voucher ये refund voucher concept very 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 important for exam भई पहले में डियाग्राम में समझा देता हो पहले में डियाग्राम में समझा देता हो कि supplier है और recipient है supplier को advance मिला step number one उसको advance मिला okay advance का उसने receive voucher दिया step number two लेकिन advance मिला receive voucher भी दिया लेकिन okay मेरी batch है मैंने batch announce किया मुझे एक लाक रुपे fees advance में मिल गई plus GST एक लाक अटरा जार रुपे मिल गया अब service है और service है advance मिला है मुझे तो ये advance का tax government को देना पड़ता है ये advance का tax मुझे government को देना पड़ता है ठीक है पर ना मैंने supply किया ना मैंने invoice दिया मतलब मेरा batch cancel हो गया supply भी नहीं किया invoice भी नहीं दिया सिब receive voucher दिया है और मेरा contract cancel हो जाता है तो government कहती है कि supplier जब पैसा student को वापस करेगा तो उसका एक refund voucher बनाएगा और refund voucher में जो उसने fees ली एक लाक अटरा जार रुपे वो पूरा refund करके उसका voucher बनाएगा इसका फाइदा क्या इसका फाइदा है कि refund voucher जो मन्थ में आपने बनाया वो मन्थ में जो already advance पे GST दिया होगा वो GST का आपको adjustment मिल जाता है in the month of refund voucher मतलब refund voucher के case में sorry adjustment मतलब आपको refund voucher का उतना credit आपको refund दे दिया जाता है GST का credit भी नहीं सिधा सिधा आपको refund दे दिया जाता है refund voucher का आपको government refund दे देती है क्योंकि आपने advance पे GST दिया होगा एक बार फिर से advance मिला मैंने उसको receive voucher दिया supply cancel हो गया supply cancel हो गया और invoice भी यहाँ पे नहीं दिया गया तो उसका refund voucher बनेगा और refund voucher दे के मैं government से उसका refund ले लूगा refund ले लूगा तो देखो यहाँ पे step देखना when receipt of advance payment receipt जिसका receive voucher दे दिया गया है और मैंने दोनों event supply भी नहीं किया and मैंने उसका invoice भी नहीं दिया तो मैं उसका refund voucher दोगा इसमें clarification है जो मैंने चार्ट form में ले लिया है when to issue refund voucher refund voucher कब देना चाहिए पहला supply is made but no invoice is given but supply कर दिया है supply कर दिया है तो यह case में refund voucher नहीं जाएगा और वो case में GST आएगा जब दोनों चीज़े नहीं होगी मतलब supply भी नहीं किया और invoice भी नहीं दिया तो फिर refund voucher आता है पर आपने supply कर दिया और invoice नहीं भी दिया होगा पर supply कर दिया तो refund voucher नहीं जाएगा मतलब आपको कोई benefit मिलने वाला नहीं है invoice is made but no supply is done invoice दे दिया तो refund voucher भी नहीं जाएगा हाँ यह case में आप आगे credit note concept में पढ़ा होगा credit note issue कर सकते हो यह case में आप credit note issue कर सकते हो पर refund voucher नहीं दे सकते हो अगर invoice दे दिया और supply नहीं किया तो refund voucher नहीं जाएगा उसकी credit note जा सकती है third supply is not made and also invoice is not issued दोनों condition supply भी नहीं किया और invoice भी नहीं दिया तो फिर वो refund voucher दोगे और आपने जो advance पे GST दिया है और कि आपने जो advance पे GST दिया है उसका आपको refund government दे देगी और कि यह बहुत अच्छा analysis है कि refund voucher कब जाएगा यह समझा है नहीं समझा बताईए बेटा बोलो फटाफट समझा है नहीं समझा मतलब दोनों event होना जरूरी है refund voucher के लिए आपने supply भी नहीं किया और tax invoice भी नहीं दिया समझा है नहीं समझा फटाफट बताऊ समझा है नहीं समझा फटाफट बताऊ अब आजाईए आप तिसरे payment voucher पेमेंट चालान का हो या पेमेंट voucher का हो देखो अब थोड़ा concept को याद रखना है supplier है और recipient है और आपका supplier reverse charge में है आपका supplier reverse charge में है RCM में है आपका supplier और recipient और आपका supplier reverse charge में है done sorry बेटा आपका supplier reverse charge में है तो ऐसे case में recipient को tax देना है अब law क्या कहता है अब law ये कहता है यहाँ द्यान से सुनो अगर supplier registered होगा दो option यहाँ पर ठीक है अगर supplier registered है और supplier unregistered है इवन्दो supplier registered होगा लेकिन अगर आपका supplier इवर चार्ज में फिर वो GTA service हो sponsorship service हो, legal service हो वो body corporate हो government हो, what is it में भी अगर supplier registered होगा और supplier river charge में notified है तो इसका tax तो recipient ही देगा no doubt, recipient ही देगा लेकिन registered होगा तो वो case में supplier tax invoice बनाएगा okay, tax invoice supplier बनाएगा वो अपने tax invoice में RCM में right tick करेगा वे important है अगर supplier registered है तो tax invoice supplier बनाएगा, RCM पे tick करेगा, GST के calculate करेगा, पर वो वो government को GST नहीं देगा okay, वो tax invoice बनाएगा RCM पे tick करेगा GST केलकुलेट करेगा और वो उसके invoice पे recipient government को pay करेगा recipient government को pay करेगा और जब recipient government को pay करेगा okay, तो government को 12,000 रुपे GST देदेगा और supplier को 1,00,000 रुपे value 1,00,000 रुपे है okay, value invoice के 1,00,000 रुपे है और GST 12,000 रुपे है तो tax invoice supplier ही बनाएगा लेकिन उसका 12,000 रुपे GST ये देगा और रिसीपियन सुनना है आपे, रिसीपियन जब उसको 1,00,000 की value देगा किसको supplier को, क्योंकि 12,000 government को दे दिये और 1,00,000 रुपे उसको देना पड़ेगा तो जब वो 1,00,000 की value उसको देगा तो उसका वो payment voucher बनाएगा क्यों? क्योंकि आपका time of supplier under reverse charge याद किजिए time of supplier under reverse charge date of payment to supplier कुछ याद आया? या 61th day from the date of issue of invoice whichever is earlier है इसलिए आपका TOS का document क्या? तो आपका TOS का document payment voucher एक बार फिर से अगर supplier registered है तो tax invoice वो बनाएगा हम government को pay करेंगे उसको pay करेंगे और उसको pay करते वक payment voucher बनाएगे ये provision है payment voucher लेकिन अगर supplier unregistered है अगर supplier unregistered है तो वो case में tax invoice वोन ही बनाएगा हम self invoice बनाएगे हम self tax invoice बनाएगे अगर supplier unregistered है तो recipient self tax invoice बनाएगा उस पे GST देगा self tax invoice बनाएगा ही बनाएगा payment voucher भी बनाएगा at the time of payment I repeat अगर वो unregistered है तो इसको दो formalities है कौन सी दो formalities? tax invoice भी बनाना पड़ेगा इसे self tax invoice भी कहते है और government को payment भी करना पड़ेगा और supplier को pay करते वक उसको payment voucher भी बनाना पड़ेगा I hope you understood I hope you understood अब clear हो गया होगा आपको yes or no yes or no जोर से बलो very good very good मैं तब तक पानी पे लेता हो बताएगे 1,000,000 बिटा वैल्यू है ना supplier ने मुझे बिल दिया value है एक लाक GST है बारहाजार ठीक है रिवर्चार्ज में इसलिए बारहाजार का GST मुझे गोवर्मेंट को देना है बारहाजार का GST मुझे गोवर्मेंट को देना है और एक लाग उसको देनाने भाई भी लेने उसका एक लाग का, तो एक लाग जब मैं उसको दोगा, तब मुझे एक कवरिंग डॉक्युमेंट बनाना पड़ेगा, जिसे पेमेंट वाउचर कहते है, क्योंकि इस पर मेरा TOS है, ठीक है, तो पेमेंट वाउचर तो आपको वो पेमेंट वाउचर तो आपको बनाना पड़ते हैं, क्योंकि आप जब पेमेंट करते हो, तब रिवर चार्ज के TOS आता है, लेकिन, सेल्प टैक्स इंवाइस रिसिपेंट को बनाना पड़ता है उसका, अगर वो रजिस्टर होगा, तो फिर रिसिपेंट इंवाइस नी बन बनाएगा, बस इससे जादा मैं रिवाइस नहीं कर सकता हो, अब आप ध्यान से पड़ो, जो भी आपको यहाँ पर पढ़ना है, अब भाई आप आजाओ, क्रडिट नौट और डेबिट नौट में, अब आजाओ, क्रडिट नौट और डेबिट नौट में, वेरी वेरी इ एंसली डॉक्यमेंट है, जब भी कुछ गल्तिया ओरिजनल इन्वाइस में हो जाती है, तो उस गल्ती को सुधारने के लिए, ऐसा मतलब GST law कहता है, कि अब आपने इन्वाइस में कुछ गरबर कर दी, ऐसा मत करना कि इन्वाइस फार दिया, फिर नया इन्वाइस दे दिया, यह पुरानी बाते बोल जाओ, एक बार आपने इन्वाइस जनरेट कर दिया, तो कर दिया, वो GSTR 1 में अपडेट हो जाएगा, अब उस इन्वाइस की जाएगी, अब क्रडिट नोट और डेबिट नोट क्या, अब जेखो, one or more tax invoices for taxable value, और tax charge in that tax invoice is fine to exceed in taxable value, समझ लो, आप मेरे customer हो, example की तोर पे, example की तोर पे कोई भी एक नाम लेता है, विनाएक लेलो, विनाएक मेरा customer है, okay, मैं supplier हूँ, इसको मैंने पिछल 10 or more tax invoice दिये, पर 10 invoice में, एक दिया होगा, या एक से ज़्यादा दिया होगा, और वो सारे 10 invoice में, मैंने एक गलती कर दी, actually इसको जो मैंने supply किया, वो 12% GST का था, okay, पर मैंने गलती से 18% GST लगा दिया, याने, okay, ज़्यादा, ज़्यादा tax लगा दिया, taxable value या tax charge, in that tax invoice, जो मैंने इसको 10 invoice दिये थे, उसमें मैंने tax payable ज़्यादा बता दिया, okay, जब मेरे ख्याल में आया, और यह तो गलती होगी, मैंने ज़्यादा tax लगा दिया, तो ऐसे situation में, okay, मैं इसको एक credit note दोगा, कि ठीक है आर, okay, तेरे को मैंने 8% GST लगाया, मैंने 8 लगाया, पर कितना चीए था, 12 लगाना चीए था, यानि यह जो difference आया, 6% का, तो one or more, सभी tax advice की एक ही credit note बनाऊगा, उस credit note में सारे invoice number दे दूगा, और 6% का जो difference आता है, उसको उतना, okay, उसके account को credit कर दूँगा, क्योंकि मेरा customer था, मैंने debit, तो उसके account को credit करके note दे दूँगा, उसको कहते है credit note, इसका मुझे क्या फायदा होगा, मुझे ये फायदा होगा, कि अगर मैंने credit note दी होगी, 6% के tax की, तो ये credit note जिस month में दी होगी, उस month की output tax liability मेरी कम हो जाती है, मतलब मैं अपने return में दे सकता हो, कि मैंने इतने amount की credit note customer को भीजी है, तो customer को अगर मैंने credit note भीजी होगी, तो मुझे उतना tax कम पे करना पड़ता है, उस month में, जैसे आपको value of supply में discount याद आ रहा होगा, post supply discount होगा, post supply discount होगा, तो मुझे उसकी credit note भेजनी पड़ती है, recipient को उसका ITC reverse करना पड़ता है, अगर लिया होगा तो, और मैंने जो credit note भेजी, क्योंकि मैंने value ज़्यादा benefit मिल जाता है, तो दो बाते समझो, यहाँ पे अगर आपने original invoice में value ज़्यादा लगा दी, या आपने original invoice में rate ज़्यादा लगा दिये, और उसको कम करने है, और tax adjust करना है, तो पहली situation वो कि आप उसका credit note issue कर सकते हो, और जिस month में credit note issue की, उस month में आप tax के adjustment ले सकते हो, पहली goods आपने जो supply किया है, वो goods sales return हो गया, सुनो, सुनो, sales return हो गया, तो वो case में अगर बेचावा goods वापस आ जाता है, या service आपने invoice जनरेट कर दिया, और invoice जनरेट करने के बाद service प्रवाइड ही नहीं हुई, तो वो case में आप credit note issue कर सकते हो, या goods supplied are found in deficient quantity, मतलब आपने invoice 1000 quantity का पर पहुची 950 quantity, पचास quantity पहुची नहीं, तो पचास quantity का मैं credit note issue कर दूगा, अगर credit note issue कर देता हो, तो उतना, ओके यहाँ पे मुझे GST का adjustment मिल जाता है, और customer को उतना पैसा कम हो जाता है, तो यह 3 cases learn करनी पड़ेगी, जहाँ credit note issue होता है, नेक्स हम बात करते हैं, यहाँ पर time limit, time limit of issue of credit note, देखो credit note से यहाँ पर आप अपनी output tax liability कम करते हो, I repeat, credit note issue करने से आप अपनी, okay, credit note क्यों issue होती है, आपको लिखना है तो लिख सकते हो, it reduces, it reduces, output tax liability, output tax liability, क्योंकि आपको adjustment मिलती है, आपको output tax liability से, तो government कहती है, जो, okay, आप financial year की credit note, same financial year में issue करो, अगर कई कोई reason से, आपने, वो financial year में, invoice related credit note issue नहीं किया, तो आप अगले साल के, 30th day of November, सुनिएगा, credit note का time limit, 30th day of November, और date of filing annual return, whichever is earlier, दिखो, पहले जो था, या September end था, लेकिन अब जो date है, current date जो है, आपको time limit लिखना है, यहाँ पर 30th day of November तक, आप अगले साल के, credit note issue कर सकते हो, मतलब बेटा, okay, जैसे ITC लेने की time limit, वो भी 30th November कर दी गई है, credit note, जिससे आपका output tax कम होता है, तीन cases में आपने taxable value ज़्यादा लगा दी, tax rate ज़्यादा लगा दी है, sales return होगे, और goods found in deficient quantity होगा, और आपको उसकी credit note भेजनी है, और अपनी output tax liability कम करनी है, तो वो situation में, आपने अगर same financial year में credit note नहीं दी होगी, तो आप अगले financial year के 30 November तक भी आप credit note दे सकते हो, और date of filing annual return, तो यह date यहाँ पे 30th November आपको याद रखना है, ओके, यहाँ पे, next लेते हैं वेटा debit note, next लेते है debit note, debit note कभ इशू की जाती है, कि आपने debit note एक ही case में इशू की जाती है, और वो है कि आपने value कम लगा दी, बाद में पते चला कि अरे यार, मैंने तो इससे warranty charges लिये ही नी, मैंने तो packing charges लिये ही नी, मैंने कोई extra charges लेने हैं, और जो extra charges मैंने नहीं लिये, या फिर आपने tax rate 18% लगाना था, लेकिन आपने 20 लगा दिया, आपने कम लगा दिया, तो customer को मैंने debit किया है, कम amount से, और मुझे extra debit करना है, तो अगर मुझे extra debit करना है, तो उसकी जाती है debit note, and a taxable value or tax charge in that tax invoice is found to be less, मैंने जब invoice दिये, तो मैंने value कम बता दियोगी, या rate कम बता दियोगी, तो फिर उसका debit note जाएगा, debit note supplementary invoice है, और debit note वो return में बताना पड़ेगा, और debit note का time limit नहीं है, debit note मैं कभी भी issue कर सकता हूँ, 2 साल वाद, 3 साल वाद, क्योंकि debit note से government को revenue मिलता है क्योंकि मैं कुछ extra value लगा रहा हूँ, तो government का GST बढ़ेगा, इसलिए government ने debit note को time limit नहीं रखा है, लेकिन credit note को time limit रखा है, क्योंकि credit note में government को adjustment करनी पड़ती है, आपका tax कम करना पड़ता है, इसलिए credit note अगर supplier issue कर रहा होगा, तो अगले साल के September end, सुनना, अगले साल के September end या date of filing, annual return, which is earlier, चलिए, तो यह दिखा है, आपने debit note, credit note, अब कुछ special cases में tax invoice कैसे होने चाहे, बैंकिंग इंशुरंस कमपनी होगी, तो बैंकिंग इंशुरंस कमपनी NBFC होगा, तो आपने invoice में serial number नहीं भी लिखा तो चलेगा, बैंकिंग कमपनी के case में, और address नहीं भी देनी पड़ेगी, और document में भी issued और made available physically और electronically, ओके physically और electronically, ये वाला point MCQ के लिए पढ़ के जाना, अगर banking और NBFC होगा, तो वो case में, a sale supplier में issue consolidated tax invoice or any other document in lieu of thereof by whatever the name called, ओके for supply of service में during the month, at the end of the month, समय दो बैंकिंग सर्वीस होगी, तो बैंकिंग सर्वीस में जो मैं bank charges लगाता हूँ, तो आज मैंने bank charges लगाया, कल लगाया, परसो लगाया, ओके अलग-अलग DD के bank charges लगाया, चेक के bank charges लगाया, तो इसका एक एक invoice ना देते हुए, उस customer को month end में पूरा एक साथ invoice दिया तो भी चलेगा, MCQ के लिए important है, month end में आपने पूरा invoice दिया तो भी चलेगा, एक एक invoice ना देते हुए, bank को ये special benefit है, passenger transport service होगी, तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा, और उस ticket में serial number और address नहीं भी लिखा तो भी चलेगा, cinematographic film होगी, तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा, और rule 55 चलान, important, और कौन सी ऐसी cases है, जहाँ rule 55 चलान बनती है, एक तो आपने liquid gas supply किया, तो rule 55 चलान बनेगी, job work के case में चलान बनेगी, rule 55 की, और transportation of goods for reason than other than supply, आपको याद है, जहाँ supply नहीं है, पर goods more हो रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है, तो rule 55 चलान बनेगी, और such other cases as notified by the government, तो इस तरह से, ओके यहाँ पर अलग-अलग case में आपकी rule 55 चलान बनेगी, तो चलिए दोस्तों, इस तरह से हमने यहाँ पर यह discussion देखा, तो हमारा chapter end होता है, और हमारा कौन से chapter end होता है, in voice, yes or no, अच्छे से समझा आपको, बोलियो फटापट, फटापट बोलियो है, अच्छे समझा, अभी भी कुछ student ने attendance नहीं लगाया है, सब सब response करो, चलो,